नमस्कार एटो जैट टिशश उशा कोरजानी में आप सब का स्वागत है देखे हमें न पीजा खाना तो बहुत ही पसंद है जाए बच्चे होया बड़े सभी पीजा खाना बहुत ही पसंद करते हैं तो मैंने सोचा आज कुछ अलग बनाते हैं घर पर रोटिया बच गई थी जो गेहों के आटे के रोटिया हम बनाते हैं रोजा न तो यह बच गई थी कभी-कभी तो देखे सब बची जाता है तो मैंने सुचा बनाते है यह रोटी से बिन्विल पीजा यह काफी अलग है जैसे हम पीजा बनाते है उससे अलग है पर इतना मज़ा आ जाएगा ने इस अधी चोटी चमज डाल दिया है दोनों एक चमज भरकर इसके अंदर हम टॉमेटो केचप डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह पिन्विल पीजा आप शाम की चोटी बूख में बना सकते हैं सुबर को ब्रिकफास्ट में दे सकते हैं बच्चों को दे सकत बहुत ही बढ़िया लगता है यह अच्छे से मिला लिए अब यह जो आपको एक रोटी ले लेनी है इस पर जो आप इस तरह से लगा लेनी है लगाने के बाद इसके ओपर हम एक और रोटी रग देंगे और सेम प्रोसेस हम रिपीट करेंगे इसके ओपर भी हमें वही सॉस लगानी और अच्छे से हमें प्रेट कर लेना है उसके बाद हमें क्या करना है अब इसे रोल करना है देखिए यह पिन्विल पीजा है और यह बहुत ही रेस्टी लगते है एक बर जरूर ट्राइ कीज़ेगा इस तरह से रोल कर दीज़े दो दो रोटियों के हमें इस तरह स कोई देखिए घर पर पाटी है कोई अच्छी सापको मज़िदार सा कुछ खाना है तब भी आप यह बना सकते हैं देखिए मैं इस तरह से तीन रोल बना लिए अब इसे हम कट करेंगे देखिए इस तरह से थोड़े तुकड़े आपको करना है ज्यादा पतलेने की चेका अब तो बस इस तरह से एक सरकल में से रख दीजे पूरा एक राउंड बना लिजे और बस अब इसके ओपर हम डालेंगे ये बॉइल्ड स्वीट कॉंस यानि की कॉंस डाल दीजे और इसी के साथ ऊपर से हम डाल देंगे दो हरी मिर्ची इस तरह से कटी हुई और यहाँ पर मैं सकते हैं अगर चीज आपको स्किप करना है तो मैंने कुप सारा मजलटा चीज घृप बर के लुए बचेसी में ही बच्छी ही पीजा ही बहुत ही चेस्टी लगती है घर जरूर कीज़ेगा healthy भी है और मेरे चैनल को subscribe करना बिलकुल ना भूले thank you for watching